Welcome friend self अध्ययन पर। टैली सीखने के लिए सबसे पहले हमारा स्टेप होता है अकाउंट्स की नॉलेज होना। अगर हमें अकाउंट्स का बेसिक नॉलेज नहीं है तो टैली के अंदर हम किसी भी तरीके की ट्रांजैक्शंस इजीली नहीं डाल पाएंगे और उसे डालने में हमें दिक्कत होगी। तो सबसे पहला स्टेप होता है अकाउंट्स के सभी लेजर्स की नॉलेज होना और उन लेजर्स को किस ग्रुप में डाला जाए उन सभी की नॉलेज होना कि किस ट्रांजैक्शंस को हमें कहाँ मेंटेन करना है, किस ग्रुप में पास करना है। बेसिकली अगर बात करें तो टैली के अंदर 28 ग्रुप्स ऑलरेडी बने हुए होते हैं। अब उन ग्रुप्स के अंदर कौन-कौन सी ट्रांजैक्शंस आती हैं, कौन-कौन सी ट्रांजैक्शंस को किस ग्रुप में डाला जाता है, वही हम आज की क्लास में डिस्कस करने वाले हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं एक PDF में मैंने बताया हुआ है कि what are direct expenses, what are indirect expenses. इस तरीके के अलग-अलग मैंने यहाँ पर लिस्ट बनाई हुई है। बट इन लिस्ट को मैं आपको एक PPT के थ्रू समझाऊंगा जिसमें उन ट्रांजैक्शंस की Image भी होगी जिससे आपको उन्हें समझने में आसानी होगी। अगर आप आर्ट्स साइड से हैं, आर्ट्स स्टूडेंट हैं या साइंस स्टूडेंट हैं तो आपको इजीली ये सभी चीज़ें समझ आ जाएंगी और उसके बाद आप टैली पे आराम से वर्क कर सकते हैं। अगर आप कॉमर्स स्टूडेंट हैं तो भी आपका एक रिवीजन हो जाएगा, आपको पता लग जाएगा और जो भी डाउट्स थे वो भी क्लियर हो जाएंगे इस PPT को देखने के बाद। और ये जो PDF है जिसमें सारे ग्रुप्स का हमने यहाँ पर डिटेल दे रखा है, ये आप हमारे डिस्क्रिप्शन के लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं और PPT का भी लिंक उसी लिंक के अंदर से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो आइए PPT के थ्रू हम अपने अकाउंट्स को और उनके ग्रुप्स को समझने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कंपनी के एक्सपेंसेस के बारे में। अब कंपनी किसी चीज़ का प्रोडक्शन कर रही है तो जाहिर सी बात है उसके एक्सपेंसेस भी होंगे, बट किन एक्सपेंसेस को कहाँ मेंटेन करना है, मतलब जो ज़रूरी खर्चे हैं या जो अननेसेसरी खर्चे हैं उन्हें हमें कैसे कैटेगराइज करना है। तो ऐसे खर्चे जो हमारे प्रोडक्शन की कॉस्ट से रिलेटेड है, ऐसे खर्चे जो माल बनने की लागत से रिलेटेड है, ऐसे खर्चे जिनके बिना हमारा प्रोडक्ट नहीं बन पाएगा, वो खर्चे Direct Expenses होते हैं। या इस तरीके की सर्विसेज हम ले रहे हैं जिनके बिना हमारा माल नहीं बन पाएगा, वो खर्चे Direct Expenses में मेंटेन होते हैं। अगर हम नॉर्मली बात करें, जब हम प्रैक्टिकली करते हैं तो वो ट्रेडिंग अकाउंट्स में शो होते हैं। इन ट्रांजैक्शंस को पढ़ने के बाद हम practically trading account, profit and loss account and balance sheet account को भी बनाना सीखेंगे। पहले हम इन सभी ट्रांजैक्शंस की अच्छे से नॉलेज ले लें कि किसको कहाँ मेंटेन करना है। तो हमने क्या देखा, Direct Expenses वो खर्चे जो प्रोडक्शन से रिलेटेड हैं, जो माल बनने की लागत से रिलेटेड है, यानी कि हमारा माल इन खर्चों के बिना नहीं बन पाएगा, प्रोडक्ट नहीं बनेगा तो फिर मार्केट में उसकी सेल नहीं होगी, और सेल नहीं होगी तो प्रॉफिट नहीं होगा, प्रॉफिट नहीं होगा तो कंपनी बंद हो जाएगी। तो फिर तो हमें वो खर्चे करने ही करने होंगे। तो आप देख सकते हैं फैक्ट्री एक्सपेंस, यानी कि फैक्ट्री में होने वाले खर्चे, जैसे फैक्ट्री की लाइटिंग का खर्च। अब प्रोडक्ट अंधेरे में तो बनेगा नहीं, उसके लिए लाइटिंग की ज़रूरत है और लाइटिंग का खर्च हमें करना होगा, इसलिए ये जो खर्चा है ये हमारा Direct Expenses में जाएगा। दूसरा डॉक चार्जेस। अगर हम अपना रॉ मटेरियल किसी दूसरी कंट्री से या दूसरी सिटी से मंगा रहे हैं और बाय शिप अगर हम मंगा रहे हैं, क्योंकि सबसे जो चीपेस्ट वे होता है ट्रांसपोर्ट का वो है डॉक, यानी कि बाय शिप। तो हमें जब यहाँ से अपने माल को लोड करा के अपनी फैक्ट्री तक लाने का जो भाड़ा होता है, मतलब फैक्ट्री का भाड़ा तो अलग हो गया जो ले जाने का लोड का है, यहाँ तो अभी हम डॉक को जो हायर कर रहे हैं, जो हमारा माल यहाँ उतरेगा वो खर्चा, तो इसलिए हमारा ये जो डॉक एक्सपेंसेस है, जो हमारा बंदरगाह शुल्क है, वो हमारा Direct Expenses में जाएगा। उसके बाद फैक्ट्री रेंट। अब प्रोडक्शन के लिए हमें जगह चाहिए और जगह के लिए फिर हमें उसका किराया भी भरना पड़ेगा, क्योंकि प्रोडक्ट हम ऐसी जगह बनाएंगे जहां पे हम अपना सेटअप कर सकें मशीनों का, और उसके लिए हमें फैक्ट्री का भाड़ा भी देना पड़ेगा। तो फैक्ट्री का जो किराया है वो हमारा Direct Expenses में जाएगा। अगला है हमारा वेजेस। वेजेस यानी कि मजदूरी, जो माल बन रहा है, जो लेबर माल बना रही है, जो माल ढो रही है फैक्ट्री में, जो मशीन के थ्रू माल बन रहा है। यहाँ पर एक एग्जांपल दिख रखा है मशीन का कि हमारा सपोज शर्ट बनाने का बिजनेस है, तो कपड़ा यहाँ पर जो सिलाई कर रहा है, जो लेबर बना रही है, उन लेबर को जो हम मजदूरी दी जाएगी वो वेजेस Direct Expenses में मेंटेन हो। उसके बाद है कस्टम ड्यूटी ऑफ इंपोर्ट। अगर हम माल को दूसरी कंट्री से इंपोर्ट कर रहे हैं, कुछ ऐसा मटेरियल है जिनके बिना हमारा माल बन ही नहीं सकता और वो हमारी कंट्री में अवेलेबल नहीं है और हम दूसरी कंट्री से उसे इंपोर्ट कर रहे हैं, तो उस केस में हमें कस्टम ड्यूटी, एक तरीके का शुल्क होता है, टैक्स होता है जो हमें देना पड़ता है गवर्नमेंट को, तो वो हमारा Direct Expenses में मेंटेन होगा।
उसके बाद मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंसेस, माल बनने से रिलेटेड कोई भी खर्चा है, चाहे वो थ्रेड का हो गया, चाहे वो मशीन का ग्रीसिंग का हो गया, फ्यूल का हो गया, ये सारे खर्चे जो भी मैन्युफैक्चरिंग से रिलेटेड है, जो भी फैक्ट्री से रिलेटेड है, वो खर्चे हमारे Direct Expenses में मेंटेन होंगे। अगला है motive power. Motive power means कि हमने फैक्ट्री में ऐसी मशीनरी लगाई हुई है जो ज़्यादा मात्रा में हमारा इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करती है, तो उस केस में भी हमारा जो मोटिव पावर है, जो फैक्ट्री में हमारा विद्युत शक्ति हम यूज़ कर रहे हैं, वो भी हमारा एक तरीके से Direct Expenses में जाएगा, क्योंकि प्रोडक्शन से रिलेटेड हमारा मोटिव पावर यूज़ हो रहा है, तो इसलिए मोटिव पावर भी हमारा Direct Expenses Group में जाएगा। देन रॉ मटेरियल, अगर हम रॉ मटेरियल के लिए एक्सपेंसेस कर रहे हैं, मतलब हमने सपोज फर्नीचर का बिजनेस है और हमने कुछ लकड़ियाँ उससे खरीदी, उन लकड़ियों से हमारा अब मैन्युफैक्चरिंग होगा चेयर का, तो जो रॉ मटेरियल पे हमने खर्चा किया है वो भी हमारा Direct Expenses में मेंटेन होगा। अब जैसे मैंने आपको बताया कि हमने कोई माल बनाना है, अब माल किसी दूसरी सिटी से हम लेके आ रहे हैं अपने फैक्ट्री तक, तो कैरेज इनवर्ड यानी कि माल भाड़ा, या तो आपको कैरेज यूज़ कर सकते हैं या कैरेज इनवर्ड यूज़ कर सकते हैं या कैरेज ऑन परचेज, ये तीनों नाम एक ही हैं। बेसिकली फ्राइट नाम भी इसके अंदर हम यूज़ कर सकते हैं। तो इनसे मतलब है माल भाड़ा, माल ढुलाई, जो माल हमारा फैक्ट्री तक लाने का जो ट्रांसपोर्ट का खर्चा है उसे हम अकाउंटिंग लैंग्वेज में कैरेज बोलते हैं। तो ये हमारा रहेगा Direct Expenses. अगला है हमारा royalty based on product. Suppose एक कंपनी है जिसके पास पूरा सेटअप है, बट एक दूसरी कंपनी से उसने टाई अप कर लिया कि भाई हमारा प्रोडक्ट आप बनाएंगे और आपकी जो भी हिस्सेदारी होगी तीस परसेंट, चालीस परसेंट एज अ रॉयल्टी, मतलब आपका प्रोडक्ट अगर सौ रुपये का है तो उसमें चालीस रुपये आपके रहेंगे, साठ रुपये हमारे रहेंगे और ऊपर से जितना प्रॉफिट होगा वो अलग है। मतलब रॉयल्टी से मतलब है हिस्सेदारी प्रोडक्ट बेस पर। तो मेन कंपनी का ओनर अगर एज अ एग्रीमेंट करता है किसी कंपनी के साथ या किसी पर्सन के साथ, इंडिविजुअल के साथ, तो उसकी जो हिस्सेदारी बनती है प्रोडक्ट में वो एज अ रॉयल्टी उसको दी जाएगी। फॉर एग्जाम्पल पब्लिशर, पब्लिशर क्या करता है, किताबें छापता है, अलग-अलग राइटर्स की किताबें छापता है, बट कुछ ऐसे फेमस राइटर हैं, पोएट हैं, जिनके लिए ये पब्लिशर उन्हें रॉयल्टी देता है कि भाई आपकी किताबें अगर प्रोडक्ट मार्केट में बिकेगा तो उसका दस प्रतिशत एज अ रॉयल्टी आपको दी जाएगी। तो यहाँ पर वो हिस्सेदारी फिक्स हो जाती है, मतलब आपका सेल तो प्रॉफिट रहेगा ही रहेगा, प्लस उसका एक आपको रॉयल्टी भी आपको उस प्रोडक्ट पे दी जाएगी।
अगला है पैकेजिंग। पैकेजिंग यहाँ पे दो तरीके से है कि प्रोडक्ट आप पैक करके बॉक्सेस में भेज रहे हैं या गुड्स जिसमें आपका प्रोडक्ट रखा जा रहा है उस तरीके की पैकेजिंग। अगर पैकेजिंग मैन्युफैक्चरिंग से रिलेटेड है, जैसे आप देख सकते हैं पिक्चर में टीन के डब्बे हैं, कुछ बॉक्सेस हैं जिनके अंदर प्रोडक्ट है, तो ये तो प्रोडक्ट मेन प्रोडक्ट को रखने के लिए है, तो ये वाला पैकेजिंग का हमारा जो खर्चा है वो जाएगा Direct Expenses में। आगे हम देखेंगे पैकेजिंग का दूसरा पार्ट भी कि भाई इनडायरेक्ट में कौन से आते हैं। अगर मैन्युफैक्चरिंग से रिलेटेड है पैकेजिंग का खर्चा तो जाएगा वो Direct Expenses में। अगला है वेजेस एंड सैलरी। अब वेजेस दी जा रही है एम्प्लॉय को, बट सैलरी क्या होता है? बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि भाई सैलरी और वेजेस एक ही है, बट ऐसा नहीं है। वेजेस का मतलब है आपने जो मजदूरी की उसके बदले में जो आपको वेतन दिया जा रहा है वो। अब यहाँ पे सपोज इसने माल को डिलीवर किया और इसको पेमेंट मिल गई, बट यहाँ एक एम्प्लॉय आठ घंटे तक डेली वर्क कर रहा है और तीस दिनों तक वर्क कर रहा है, तो तीस दिनों के बाद यानी कि महीना पूरा होने पे उसको सैलरी दी जाएगी। तो सैलरी एक टाइम पीरियड के अकॉर्डिंग, एक टाइम सिचुएशन के अकॉर्डिंग दी जाती है। अब इसमें प्रोडक्शन हो या ना हो, वो अपना टाइम दे रहा है, उसका उसे वेतन मिल रहा है, तो वो तो कहलाएगी सैलरी। बट यहाँ पर एज अ लेबर उसने वर्क किया, उसके बाद उसके जो भी डिलीवर के चार्जेस हैं उसको मिल गया, तो उसी टाइम उसका कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म। अब वो फिर से डिलीवर करेगा, फिर से पैसा मिलेगा। ऐसा नहीं है कि उसे हर दिन या महीने में उसको बार-बार वेजेस मिलता रहेगा। काम ख़त्म, आपका कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म। बट यहाँ पर आपको एक टाइम पीरियड होता है, आवर बेसिस पर हो सकता है और मंथ के अकॉर्डिंग यहाँ पर सैलरी दी जाती है। तो ये थे हमारे जो भी पिछले हमने पढ़े Direct Expenses. अगले वीडियो में हम Indirect Expenses को कंटिन्यू करेंगे।